अध्यायत 13 प्रकृति, पुरुष तथा चेतना अरजिन ने कहा, हे कृष्ण, मैं प्रकृति एवं पुरुष, शेत्र एवं शेत्रग्य तथा ज्यान एवं ग्योए के विश्वे में जानने का इच्चुक हूँ श्री भगवान ने कहा, हे कुंति पुत्र, यह शेत्र शेत्र कहलाता है और इस शेत्र को जानने वाला शेत्रग्य है हे भरंतशी, तुम्हें ग्यात होना चाहिए कि मैं भी समझ शेत्रों में ग्याता भी हूँ और इस शरीर तथा इसके ग्याता को जान लेना ग्यान कहलाता है ऐसा मेरा मत है अब तुम मुझसे यह सब संक्षेप में सुनो की कर्म शेतर क्या है यह किस परकार बना है इसमें क्या परिवर्टन होते है यह कहां से उत्पन होता है इस कर्म शेत्र को जानने वाला कौन है और इसके क्या परभाव है। विभिन वेदिक ग्रंधों में विभिन रिश्यों ने कारे कलापों के शेत्र तथा उन कारे कलापों के ग्याता के ग्यान का वर्नन किया है। इसे विशेश रूप से वेदाउंत सूत्र में कारे कारण के समस्तर्क समेत प्रस्तुत किया गया है। किरिया कहा जाता है विनमर्ता, दम हीनता, अहिंसा, सहीशूनता, सरल्ता, प्रमानी गुरु के पास जाना, पवित्रता, स्थिर्ता, आत्मसैयम, इंद्रतृत्रिप्ति के विश्यों का परित्याग, एहंकार का अभाव, जन, मृत्यो, ब्रिदा वस्ता तथा रोग के दोशो वेरागे, संतान, स्त्री, घर तथा अन्य विस्तों की मम्ता से मुक्ती, अच्छी तथा बुरी घटनाओं के प्रती संभाव, मेरे प्रती निरंतर अनन्य भक्ती, एकांत स्थान में रहने की इच्छा, जन समू से विलगाव, आत्म साक्षातकार की महता को सुईकारना, तथ परम सत्य की दाशनी खोच, इन सब को मैं ज्यान घोशित करता हूँ, इनके अत्रिक्त जो भी है, वो सब अज्यान है, अब मैं तुम्हें ग्योय के विश्य में बतलाऊँगा, जिसे जानकर तुम नित्य ब्रह्मा का आस्वादन कर सकोगे, यह ब्रह्मा यह आत्मा जो अन तथा उनके कान सरोत्र हैं, इस परकार परमात्मा सभी वस्तों में ब्याप्त होकर अवस्तित है, परमात्मा समस्त इंद्रियों के मूल स्त्रोत हैं, फिर भी वो इंद्रियों से रही थे, वो समस्त जीवों के पालन करता होकर भी अनासक्त हैं, वो परकरती के गुनों से प सुक्ष्म होने के कारण वो भोतिक इंद्रियों के द्वारा जानने या देखने से परे है यद्यवी वो अत्यन दूर है किन्तु हम सबों के निकट भी है यद्यवी परमात्मा समस्त जीवों के मध्य बिवाजित परतीत होता है लेकिन वो कभी भी बिवाजित नहीं है वो एक रूप में स्तित है यदिवी वो परती एक जीप का पालन करता है लेकिन यह समझना चाहिए कि वो सबों का संघार करता है और सबों को जन्म देता है वो समस्त परकाश मानवस्तों का परकाश तरोत है वो भोतिक अंदकार से परे है और अगोचर है वे ग्यान है गय है और ग्यान के लक्षे है वो सब के हृद्य में स्तित है इस परकार मैंने कर्म शेत्र ग्यान तथा ग्याई का संक्षेप में वर्नन किया है इसे केवल मेरे भक्ति पूरी तरह समझ सकते हैं और इस तरह मेरे सोभाव को राप्त होते हैं परकृति तथा जीवों को अनादी समझना चाहिए उनके विकार तथा गुन परकृति जन्य है परकृति समस्त भोति कारणों तथा कारियों के हैतु कही जाती है और जीव इस संसार में विवित सुक दुक के भोग का कारण कहा जाता है इस परकार जी परकरती के तीनों गुणों का भोग करता हुआ परकरती में ही जीवन बिताता है यहाँ उस परकरती के साथ उसकी संगती के कारण है इस तरह उसे उत्तम तथा अधम योनिया मिलती है तो भी इस शेरीन में एक अन्य दिव्य भोगता है जो इश्वर है परमस्वामी है और साक्षी तथा अनुमती देने वाले के रूप में विद्धिमान है और जो परमात्मा कहलाता है जो व्यक्ति परकर्ती जीव तथा परकर्ती के गुनों की अंतकरिया से संबंदित इस विचार धारा को समझ लेता है उसे मुक्ति की प्राप्ति सुनश्चित है उसकी वर्तवान स्थीति चायज जैसी हो यहाँ पर उसका पुनर जिनम नहीं होगा कुछ लोग परमात्मा को ध्यान के द्वारा अपने भीतर देखते हैं तो दूसरे लोग ग्यान के अनुशिलन द्वारा और कुछ ऐसे हैं जो निश्काम कर्म योग द्वारा देखते हैं ऐसे भी लोग हैं जो यद्यपी आध्यात्मिक ज्ञान से आउगत नहीं होते पर अन्यों से परम पुरुष के विश्य में सुनकर उनकी पूजा करने लगते हैं वो कर्म शेत्र तथा शेत्र के ग्याता का संयूंग मात्र है जो परमात्मा को समझ शरीरों में आत्मा के साथ देखता है और जो यह समझता है कि इस नश्वर शरीर के भीतर ना तो आत्मा ना ही परमात्मा कभी विबिनिष्ट होता है वही वास्तव में देखता है जो व्यक्ति परमात्मा को सरवत्रत्था परतेक जीब में समान रूप से वर्तमान देखता है वो अपने मन के द्वारा अपने आपको भरष्ट नहीं करता इस परकार वो दिव्य गंतव्य को प्राप्त करता है जो यह देखता है कि सारे कारे शरीर द्वारा संपन किये जाते हैं जिसकी उत्पत्ति परकर्ती से हुई है और जो देखता है कि आत्मा कुछ भी नहीं करता वही यथार्त में देखता है जब विवेक वान ब्यक्ति बिविन भोतिक शरीरों के कारण बिविन सोरूपों को देखना बंद कर देता है और यह देखता है कि किस परकार से जीव सर्वत्र फैले हुए हैं तो वो ब्रह्मा बोध को प्राप्त होता है शाश्वत द्रिष्टी संपन लोग यह देख सकते हैं कि अविनाशी आत्मा दिव्य शाश्वत तथा गुणों से अतीत है हे अर्जुन भोतिक शरीर के साथ संपर्ख होते हुए भी आत्मा ना तो कुछ करता है और ना लिप्त होता है यद्धिपी आकाश सरोब्यापी है कि अपनी सुक्ष्म परकृती के कारण किसी वस्तु से लिप्त नहीं है इसी तरह ब्रह्मा द्रिष्टी में स्थित आत्मा शरीर में स्थित रहते हुए भी शरीर से लिप्त नहीं होता हे भरत पुत्र जिस परकार सुरिया अकेले इस सारे ब्रह्माण को परकाशित करता है उसी परकार शरीर के वीतर स्थित एक आत्मा सारे शरीर को चेतना से परकाशित करता है जो लोग ज्यान के चक्षों से शरीर तथा शरीर के ग्याता के अंतर को देखते हैं और भवभंदन से मुक्ति की विधी को भी जानते हैं, उन्हें परमलक्ष प्राप्त होता है।